के वास्ते
खाली कर दो रास्ते।
बीएसपी के वास्ते
खाली करो रास्ते।
बहुजन समाज पार्टी जिंदाबाद।
जिंदाबाद जिंदाबाद।
बसपा ने किया एसपी कलेक्ट्रेट कार्यालय का घेराव। एससी एसटी एट्रोसिटी मामले को लेकर पुलिस प्रशासन की लापरवाही पर उठे सवाल। जी हां दोस्तों, मैं हूं इंजीनियर स्नेहा और आप देख रहे हैं thethink. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। हमारे वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करके अपनी प्रतिक्रिया दें और अपने दोस्तों रिश्तेदारों में शेयर करना ना भूलें। बहुजन समाज पार्टी छत्तीसगढ़ से बड़ी खबर आई है। छत्तीसगढ़ के धमतरी जिले के तहत बहुजन समाज पार्टी के तत्वावधान में एससी एसटी इनके ऊपर होने वाले अन्याय अत्याचारों के साथ साथ पुलिस प्रशासन की बर्बरता, पुलिस प्रशासन की लापरवाही, तमाम मामलों को लेकर बहुजन समाज पार्टी ने कलेक्टर ऑफिस का घेराव किया है। इसकी, इसी के साथ साथ एसपी ऑफिस का भी घेराव किया है। बहुजन समाज पार्टी के धमतरी जिले के जिलाध्यक्ष आशीष रात्रे, इन्होंने बताया है कि जिले के अंदर अलग-अलग जगहों पर एट्रोसिटीज के मामले सामने आए हैं, लेकिन उन्हें अभी तक कोई भी न्याय नहीं मिला है। उन्होंने बताया है कि कुरमात राई इस गांव में भी एक मामला ऐसा ही सामने आया, लेकिन पुलिस प्रशासन की लापरवाही की वजह से आज तक उन्हें न्याय नहीं मिला। वहीं दूसरा मुद्दा उन्होंने यहाँ भी बताया कि गोबरा खुर्द में भी इस प्रकार के अन्याय अत्याचार की वारदात सामने आई है, लेकिन पुलिस प्रशासन की तरफ से इन पर, अ, जो आरोपी है उन पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, साथ ही पीड़ित परिवार को न्याय अभी तक नहीं मिला। उन्होंने बताया है कि छत्तीसगढ़ के अंदर अलग-अलग जिले में एससी एसटी के साथ लगातार अन्याय अत्याचार की घटनाएं सामने आ रही है, लेकिन बघेल सरकार जो है वो ध्यान नहीं दे रही है और इसी के साथ साथ पुलिस प्रशासन भी ध्यान नहीं दे रही है। उनका यह भी कहना है कि जिस प्रकार आदिवासी और दलितों पर अन्याय अत्याचार होते हैं तो उनकी सुनवाई के लिए जब वो थाने में पहुंचते हैं तो थाने में उनकी रिपोर्ट तक नहीं होती, थाने में कोई सुनवाई नहीं होती और अगर रिपोर्ट लिख भी ली जाए तो उन पर कोई कार्रवाई नहीं होती। इतना ही नहीं तो उन्होंने इस बात का आरोप भी लगाया है कि जो पुलिस प्रशासन है वो अवैध उगाही में लिप्त है, वो पीड़ित परिवार को न्याय तो नहीं दिलाता, लेकिन वो अवैध उगाही जरूर करता है पीड़ित परिवार की तरफ से। और इस प्रकार के बड़े आरोप बहुजन समाज पार्टी के जिलाध्यक्ष आशीष रात्रे इन्होंने छत्तीसगढ़ के पुलिस प्रशासन पर लगाया है। साथ ही उन्होंने एस सी एस टी के साथ होने वाले अन्याय अत्याचारों की वारदातों पर भी प्रकाश डालने के लिए, अ, जिला कलेक्टर ऑफिस का घेराव किया है और उन्हें न्याय की बात की है, उनके, उनके लिए न्याय की मांग की है। संपूर्ण जिले में हो रहे वारदातों को लेकर एस सी एस टी के साथ होने वाले अन्याय अत्याचार को लेकर बहुजन समाज पार्टी ने थाना प्रभारी इन्हें दोषी माना है और उन्होंने कहा है उन्हें हटाया जाए, ऐसी मांग भी बहुजन समाज पार्टी की तरफ से की गई है। इस संदर्भ में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताएं। बने रहे thethink पर। जय भीम, जय भारत।
बहुजन विचारधारा को घर घर तक पहुंचाने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन की घंटी दबाना ना भूलें।